नमस्कार मैं हूँ जोती जोशी, TV9 भारतवर्ष की डिजिटल प्लाकफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो में हमारे साथ जुरे हैं बेहत खास महमान, रेनाउन मजीशियन और मेंटलिस्ट चंदरांकित शर्मा चंदरांकित बहुत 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 स्वागत है आपका TV9 भारतवर्ष पर यह जोपी, थैंक यू सो मच तो इंटर्व्यू करने से पहले आपको छोटा से इंट्रॉक्शन देदेती हूं का साथ साल के उंड़ से यह शर्माजिक और माइं रिडिंग कर चुके हैं तो चंदरांकित सबसे पहले हम चाहते हैं कि आप हमारे ओर्डियंग को चोटा सा देमो देखाएं अपके माइंड रिदिंग से पफले एक चीज़ करना चाता हूं मैं देखना है कैसे लोग को किरेंगे वो तरहा मैं किसे1 को इन्फूंस करना के अगल du jail किसी के साथ में हाँ पर हमारे साथ में रे वाँ आजिक हतना गर्वां किक अपना क्रेश पयां आपकोर हम आफेसे करना थे दूरियोच करने पिर से तंब है नह omnipts कैर ताहिक खी और ठ्धिफरे subscribe बहुत चोटा सा एक्सपेरिमेंट है तो एक प्रेडिक्शन है और मेरे पास में तीन कार्ट्स है स्टार, सर्कल और ट्राइंगल इनमें से किसी भी एक को सलेक्ट किजिए अपने माइन पॉंट इड़ तैट सर्कल मैं एक और मौका देता हूं आपको आपको लगता है कि मैंने आपको सर्कल सलेक्ट करने के लिए इंफ्लेंस किया या फ्री चॉइस था आपको बता है कि आपने सर्कल क्यों सलेक्ट किया यह एक्षुली फ्री चॉइस नहीं है बहुत सार लोगों को लगता है फ्री चॉइस है बट मैंने यह स्टार्ट होने के पहले आपको एक चीज दीती आपके हाथ में एक पैन वह पैन चेक कर सकते हैं पैन पे लिखा है यूविल चूज सर्कल तो हम एक्चुली बहुत जल्दी इंफ्लेंस हो जाते हैं इनको पता भी नहीं चला और इनके सबकॉंशियस मांड में वह जब पैन लिया तभी वह बैड़ तो इतना एजिए लोगों को इंफ्लेंस करना हाय साक्षी हुए हुए हु एक छोटास एक्स्परेंट राइगाते हैं आपको अपका फोन है इसमें पिन कोड होगा राइट हाँ पासवर्ड है आपको दे सकते हैं इसको आपको वाइप कर लिए जिससे आपको ऐसा नहीं लगे कि मैं वह पैटन देख रहा हुआ है कुछ ऐसा टीके नाओ किया किसी पासषर डांपकर नहीं कि आपको और स्वाँजी आपको आपको दूर्ण भीन में कोठी तीक रहा है इसे प्रहा है एपको एक पैतन दिख रहा है छली फुल-फुल पासवर्ट सोग्य है क्याल कि मैं सिफ लास्ट रिख डालूँंगा जिस्ouse पे लास्ट दालुंगा भी ज RAW आपाँ पुरा भूलो Joo अलー है अठ़ा कुल गया अडर्षय बार कारे ससे कान फिर चाहते हैं जसमें आपके अर्णी के बारे में जानना चाहती हैं सबसे बारे में तो इसके लिए हम चलते हैं तो सबसे बारे में चलते हैं तो सबसे बारे में सबसे बारे में चलते हैं तो सबसे बारे में सबसे बारे में बहुत कम लोगों को इसके बारे में तो इसके बारे में आप कुछ बता है कि मैंटलिस्ट कौन होते हैं वो क्या करते ह बहुत सारे लोग को ऐसा लगता है कि दिमाग पढ़ने वाले लोग या फ्यूचर बताने वाले लोग बट एक छोटा सा डिफरेंस होता है एक साइकिक और मैंटलिस्ट में Elementalist is just like an art form, it's an art form which leads into mind reading This is not happening भाले वाले लोग टो, मैं नहीं है क्लीम करता है कि मैं किसी का भी मैंब्र सकता हम मैं यूच्छ और यह बता सकता हूँ किनो आप क्या सोच रहें बट भुच beetje disturbed तो जैसा कि आप ने बताया कि आप 7 साल के maarम्र डोले से सब तो देखा था, Magic Show, and वहां से inspiration मिला कि मेर को भी यही करना है, मने अपने पापा को परेशान कर दिया था, कि मेर को सीखना है, सीखना है, सीखना है, सीखना है, और यहीं पढ़ाई पर जददा ही जादा दो, फिर एक ब्रेक लगग गया, सब्सक्राइब अपना ग्रादिशन किया, थोड़ा एक स्पीरियंस लेने के लिए मैंने एक परेट कम्पनी में काम किया, and then I decided that's it, that's it, I have to do magic, I have to do it, and in 2018, I have left everything, job or whatever, and I pursued my passion and made it into my profession. How do you learn your mind? I create a illusion of mind. Actually, there are a lot of common human behaviors, so I would like to tell you a little example. I want to tell you, if you think about a number of 10, mostly, most of the people must be thinking of the number 7. I don't know, maybe you have thought 7. Yes, I have thought 7. Common human trait. So, about magic history, how did it start? And as you have told that your patients have not supported in starting, in India, what is the future of magic in India? Actually, if you can see in the 1960s and 70s, Indian magic was a lot of demand. Especially in the U.S. and the U.K., people were crazy that they were being a magician, because we had a very good style of magic, it was called Maharaja's style of magic. Because we were dressed like Maharaja, and we were wearing a sofa, it was a very flaming personality. But slowly, you can see, it has declined. There are two reasons in my mind, which I think. One reason is that, as far as the other art forms and the audience didn't get much support for the magic, and then the magicians were able to perform very cheap. So, they got a madari status, that this is a madari work. The second reason, which is my personal opinion, is that, Indian magicians stopped innovating. They left new things. They were showing things in the 70s, in the 80s, in the 90s. And as a magician, we have to get a step further from people, which is very important. So, this happened a little bit, but at the moment, some people are doing new things. Like I am in corporate magic. I perform for corporate. So, something is different. Now, I can perform completely. Before, I came to a truck and performed. So, these are all changes in magic. But again, we need a lot of support for the audience. So, I would like to ask you, how important magic in your life is in your life? Magic is actually very important in my life, not in everyone's life. Why do I say this? I will tell you. Many people think magic is just for entertainment. But, we can actually learn a lot from magic. I have learned a lot from my life. which I have learned from magic, and the rest of all activities, I think magic is a lot of influence. And that's why I have learned about it compared to others. You can learn from magic, creativity, body language. Most people say magic is a slight of hand. They are actually body language. We control it. So, you can learn it, and have confidence to hold on stage, to be aware of the surrounding, सराउंडिंगे बारे में अवेर रहना ये सब चीज़े आप मैजिक से सकते हैं और मैं इस ही खाता हूं कॉर्परेट्स को और किट्स को की हाउ टू क्रियेट मैजिक जहां पे भी आप हैं वहां कैसे मैजिक करना है अपने काम में पढ़ाई में बिजनस में सब जगे तो आपको कैसा लगा ये वीडियो कॉमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं और अगर आपको ये अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें इसे कॉमेंट करें और इसे शेर भी करें देश और दुनिया की तमाम बड़ी ख़बरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले हमारा डिजिटल चानल टीवी नाइन भारत वर्ष हमने की गलती फिर एक बार कोरोना ने किया दोबार अप रहा मास्क दोगस दूरी करें अपनी सुरक्षा पूर कोरोना टीका हम सब को लगाना है मिलकर साथ समस्दारी से कोरोना को हराना है